माम जैसे अभी आने वाली टाहिम में विमन इंटर्पिनॉल्स वगेरा काफी बढ़ गई हैं तो उस चीज के लिए आपकी क्या राय है मतलब औरतों के लिए कि हाउ आप एक मतलब उनके लिए एक मोटिवेशनल वर्ट अगर कुछ कहना चाहिए महिलाएं पहले भी अगर वेदिकाल से बात करते हूं तो महिलाएं उस वक्त में बहुत सक्षम थी बहुत आगे थी बीच में कुछ कालखंड ऐसा आया जब देश गुलाम हुआ मुगल्स आये तो उस वक्त महिलाओं पर हमने महिला को हमारी एक इज़त समझे या महिलाओं को कि लिए इतना सम्मान था कि हमें उस सम्मान को सुरक्षित रखना हमने सब कुछ छोड़ा हमारे घर छोड़ दिये सब कुछ छोड़ा पर हमारा मा का सम्मान है उसको बनाई रखने के लिए हमने उनको सुरक्षित एक घेरा बनाया वो घेरा बनाते बनाते वो घेरा कू प् बता शुरू हो गई और जो चीजे है वो शुरू हो गई तो उसका महिलाई थोड़ी सी पीठे हो गई अब महिलाई फिर से आगे आ गई है और महिलाई आगे आकर अपना काम बहुत अच्छे से जिम्मेदारी से करती है पर हां महिला होना मा होना अपने अपने मा शब्द में इतना वजन है, स्त्री होने में, स्त्रीत्व है, वो अपने आपने बहुत मैतुपुन बात है, और वो जब भाव मन में आता है, तो जिम्मेदारियां, संगर्ष, वो उसके दूसरा पहलू है, यानि महिला होना, नारी होना, नारी होने के सापने दूसरा पहलू है, कि आपके सामने चुनोतिया होगी, आपके सामने बहुत सारा संगर्ष होगा, उनको पार करते वे नाड़ी बनना है, शक्ती बनना है, तो मैं सब को यही कहती हूँ, कि कुछ नहीं, दो पंक्तिया मन में गुनगुनाईए और आगे बढ़ते जाईए, जो मैं हर बार गुनगुनाती संगर्ष भरा जीवन तेरा, संगर्षों से घबराना नहीं, जब रात हो काली, तो समझो होने वाली है शुब दिवाली, जीवन के इस रण में तुमको विश्वास अतल रखना होगा, सो बार गिरो फिर भी उठना, लक्षे वेद तभी होगा, है अगनी पत्सा ये जीवन है अगनी पत्सा ये जीवन, तु निर्भीग निडर होकर इस पर चल, चरन पखारेगी मंजिल, निशित होगी तेरी विजय, पर्चम तु ही लहराएगी, हो एकाग्र बस चलती चल, बस चलती चल, बस चलती चल, विजय सुनिशित है तेरी, आज नहीं, तो निशित कल, कल झाल झाल झाल